नमस्कार दोस्तों, ComputerWithKarn में आपका स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम में disk operating system DOS. Generally DOS का उपयोग अब नहीं किया जाता है, अब विंडोज़ पे के थ्रू वर्क होता है। डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम है, single user single tasking operating system है, ठीक है। डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम माइक्रोसॉफ्ट से डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। डॉस को खोलने के लिए रन में जाने के बाद कमांड प्रॉम्प्ट प्रेस करेंगे तो ये खुलेगा। जैसे ही कमांड प्रॉम्प्ट प्रेस करने के बाद इंटर देंगे, खुलेगा। ये इस तरीके का हमारे सामने डिस्प्ले आता है, ठीक है। ये सी, सी जो दिया हुआ है इसको ड्राइव कहते हैं, ये स्लैश है, स्लैश को कमांड कहते हैं, इसको कर्सर कहते हैं, ठीक है। आते हैं कमांड। कमांड क्या है? Command is a path of process any work. Command एक रास्ता है जिसके माध्यम से हम किसी भी वर्क को करते, करते हैं। ड्राइव, ड्राइव एक लोकेशन है जहाँ पे हम किसी भी फाइल को सेव करते हैं। जिस जगह पे हम सेव करते हैं उस लोकेशन को, उस जगह को हम लोके, उस लोकेशन को हम ड्राइव कहते हैं। जैसे C drive, D drive, E drive, F drive और भी ऐसे कई ड्राइव हैं। डॉस में हम कमांड के माध्यम से ही किसी भी फाइल को बनाते हैं। कमांड कुछ ऐसे दिए गए हैं डॉस के अंतर्गत, जैसे है copy con. Copy con, it is used to make any file in DOS. C drive के अंतर्गत जैसे लिखेंगे फाइल बनाने के लिए कॉपी स्पेस कॉन स्पेस, जिस नाम से फाइल बनाएँगे वो नाम देंगे, ठीक है। वो नाम देने के बाद इंटर प्रेस करेंगे। उसके बाद उस फाइल के अंतर्गत कोई भी मैसेज अगर टाइप करना हो तो मैसेज टाइप करेंगे, then type any message and press control Z. Control Z, जब कंट्रोल जेड सेव करने के लिए दिया जाता है, कंट्रोल जेड जब प्रेस करेंगे तो कंट्रोल जेड ये साइन आएगा, ठीक है। ये साइन जब आएगा फिर इंटर प्रेस करेंगे तो एक मैसेज शो करेगा। मैसेज शो करेगा क्या? वन फाइल्स कॉपीड, यानी एक कॉपी फाइल तैयार है, ठीक है। अब आगे उसके लिए, अ, ये कॉपी तैयार हुआ है कि नहीं, ये फाइल तैयार हुआ कि नहीं, हुआ है कि नहीं, उसके लिए हम लोग देखेंगे कहाँ पे, आगे हम उसको वो बता रहे हैं कहाँ पे और कैसे देखेंगे। सो इसके आगे है M D, make directory. Make directory, this command is use to make any directory. M D directory name, जिस नाम से डायरेक्टरी बनाएंगे वो नेम देंगे। M D space D directory name, जिस नाम से डायरेक्टरी बनाएंगे, इंटर मारेंगे वो डायरेक्टरी बन जाएगा। डायरेक्टरी एक प्रकार का छोटा सा घर है जिसके अंतर्गत हम किसी भी फाइल को बना सकते हैं, किसी भी फाइल को रख सकते हैं। डायरेक्टरी एक छोटा सा एक फोल्डर है, एक छोटा सा घर है, ठीक है। उसके बाद फाइल और डायरेक्टरी बना है कि नहीं उसको देखने के लिए D I R, D I R का फुल फॉर्म होता है disk operating system, sorry disk information report. D I R का फुल फॉर्म होता है डिस्क इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, ठीक है। Disk information report, this command is use to show list of file and directory. यानी फाइल और डायरेक्टरी देखने के लिए हम डी I R का उपयोग करते हैं। सी ड्राइव में डी I R press करके इंटर मारेंगे तो शो करेगा, नीचे लिस्ट में दिखाई देगा किस डेट में बना है, ठीक है। उसके बाद टाइमिंग भी इसमें शो करता है किस टाइम में बना है, कितने फाइल हैं, कितने केबी का उसका स्पेस कितना है, उस फाइल का स्पेस कितना है, ठीक है। जिस नाम से फाइल बना हुआ रहेगा, जैसे मान लीजिए Yash, Y A S H, Yash नाम से फाइल बना हुआ है यश। उसके बाद D I R, D I R bracket में दिया हुआ रहेगा, डी I R press करेंगे और जिस नाम के आगे डी I R बना हुआ रह, लिखा हुआ रहेगा वो डायरेक्टरी है, और जिस नाम के आगे ये के बी लिखा हुआ रहता है, यानी इस पे यहाँ पे चार लिखा हुआ है, ये नंबरिंग जिस नाम के आगे रहेगा उसको फाइल हम कहेंगे, ठीक है दोस्तों। आगे वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.